सोलन के परमानों बाइपास पर एक टमाटर से भरी पीकप मोड पर पलट गई सुख़त बात ये रही कि पीकप के चालक को हलकी चोटे आई हैं मिली जानकारी के अनुसार ये पीकप सोलन से चंडिगड की ओर टमाटर लेकर जा रही थी मोड पर तेज रफ़तार के कारण पीकप का चालक गाड़ी पर नियंतर नहीं रख पाया और मोड पर ये तेज रफ़तार पीकप पलट गई गाड़ी में रखे टमाटर सड़क पर बिखर गए दुर्गटा में गाड़ी और उस पर रखे टमाटों के भारी नुकसान हुआ है। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्स कर चानबीन आरम कर दी है। और चालोक को प्रमानों के आई-एस-आई अस्पताल ले जाये गिया और उसे पुष्टाच के जा रही है।